नमस्कार दोस्तों, आपको आज एक ऐसी फिल्म के बारे में बताएंगे, जो 13 साल तक अटकी रही, जो आगे भी अटक सकती है इस मूवी में कफिल सर्मा भी काम करने वाले थे, फिल्म का नाम आपने कफिल सर्मा की कोमेडी में कई बार सुना होगा जब वो कमेडी सरकस में काम करते थे, उस मूवी को लेकर आखिर कार एक अपडेट आया है, जो कि मूवी के परुडूजर और डारेक्टर ने कहा है तो चलिए इस बारे में आपको बताते हैं, जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसका नाम है सेर खान 2012 में सलमान खान की फिलिम को सोयल खान ने अनाउंस किया था, इस मूवी को सोयल खान डारेक्ट करने वाले थे, उस समय कहा जा रहा था कि कपिल सरमा भी इस मूवी का हिस्ता बनेंगे अब इस मूवी पर 2025 में काम शुरू होने की सम्भावना जताई जा रही है, जब मूवी की कास्टिंग होगी यानि मूवी के लिए कलाकारों को चुना जाएगा, तब पता चलेगा कि कपिल सरमा भी मूवी का हिस्ता बनेंगे या नहीं सोयल खान इस मूवी को लेकर एक्टिम मोड में नज़ा आ रहे हैं, सोयल खान पता नहीं किस तरह का VFX चाते हैं, जिस कारण इसकी डेट बढ़ते बढ़ते 13 साल हो गए सेलीबेटरी क्रिकिट लिग सीजन 10 में सोयल खान ने न्यू जेटिम से बाच्चित करते हुए सेर खान की बात की थी, आखिरी कार क्यूं सेर खान को धंडे बस्ते में डाल दिया गया सोयल खान ने बताया था कि VFX एक ऐसी चीज है जो तकनीकी रूप से बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है जैसे ही हम सेर खान की स्क्रिप्ट पूरी करते हैं, तभी मैं मार्वल की एक और फिलिम देख लेता हूँ ऐसे में मैंने जो लिखा है और जिस तरह का एक्षन हम चाते हैं वो मुझे बहुत बेकवर्ड लगने लग जाता है इस बारे में हम कुछ कहना चाते हैं और आप भी अपने बिचार कमेंट में बता सकते हो सोयल खान आप मार्वल के फिल्मों से अपनी फिल्मों के तुनला मत किया करो और ना ही उनकी फिल्मे देखा करो क्योंकि उनकी बरावरी आप नहीं कर सकते हो अगर आपको अपनी स्क्रिप्ट बेकवर्ड लगने लगती है तो आपका विजन दूर दरसी नहीं है क्योंकि मार्वल तब से ना जाने कितनी फिल्मे बना चुका है अगर वो भी आपके तरह सोचने लग जाएं और अन्य फिल्म बनाने वाले डारेक्टर सोचने लग जाएं तो मार्केट में फिल्मे आने ही बंध हो जाएंगी सोयल खान का कहना है कि बीटे कुछ भक्त में उन्होंने होलीगूट सूपर हीरो फिल्मों का फॉर्मला क्रेक कर लिया है फेंटेसी एक्षन एडवेंचर फिल्मों से दरसों को बांधना और बोक्स ओपीस पर मोटी कमाई करना अच्छी तरीके से सीख लिया है सोयल खान आगे कहते हैं कि कोई ऐसी चीज़ बनाने के बारे में सोचने का डर जो तीन साल बाद रिवेज होगी यह एक ऐसी चीज़ है जिसे मुझे समझने और सेखने की जरूरत है मुझे ऐसा सुआ कि मुझे कुछ ऐसा सोचना पड़ेगा जो फ्यूचर हो स्पिक नहीं, स्थिक हैं पर मार्बल और बीसी फिल्में स्कोर करती हैं वो ऐसी चीज़े करते हैं जो होने वाली होती है हमारा एक्षन यूमन बाला है तो हम जब टेकनोलोजी पर अधारिक एक्षन करते हैं तो चूग जाते हैं हम सिर्थ अभी के बारे में सोचते हैं जबकि बाकी दुनिया आगे बढ़ रही है। इसी बातचीत में सोयर खान ने यह कंफर्म किया है कि वो सेयर खान को बापस ट्रेक पर लाना चाते हैं। जहां तक हो सकता है, 2025 में फिल्म बननी शुरू हो जाएगी। इस खबर से सल्मान खान के फैंस में खुशी के लहर दोड सकती है, क्यूंकि फिल्म काफी समय से अटकी हुई थी। इस बारे में आपकी क्या विचार हैं हमें कमेंट में जरूर बताना है। धन्यवाद।